किचन टिप्स के बारे में बात करेंगे तो चले स्टार्ट करते हैं नमबर एक बनाई हुई सबजी या कोई डिस जिसमें तेल या घी जादा हो जाए तो उसे थोड़े दिर के लिए आप फ्रीज या फ्रीजर में रख दे नमबर दो उपर तैरा तेल या घी जम जाएगा और आप उसे असानी से निकाल कर फेक सकते हैं बाद में अपने सबजी या डिस को परोशने से पहले दोबारा गरम कर ले नमबर तीन पीसे हुए मसाले को हमेशा धीमी आज़ पे पकाएं इससे रंग और टेस्ट बहुत अच्छा आता है नमबर चार ग्रेवी को सौधिष्ट बनाने के लिए उसमें थोड़ी सी सक्कर मिलाएं नमबर पांच जब टमाटर का सीजन ना हो तो ग्रेवी में टोमेटो, केचप या सोस का इस्तिमाद किया जा सकता है नमबर छे खीर बनाने के लिए हमेशा भारी बरतन का इस्तिमाल करें ताकि दूद जले नहीं नमबर साथ, अगर मसाले में दही डालना हो तो पहले उसे अच्छे तरीके से फेट ले और धीरे-धीरे मसाले में डाले नमबर आठ, सबजियां काटने के लिए हमेशा लकड़ी के चोपिंग बोड का इस्तिमाल करें मारबर सलेप पर सबजी काटने से चाकू की जो धार होती है वो कम हो जाती है नमबर नौ, सबजियों का जितना हो सके उतना कम छिलका निकालने की कोशिश करें नमबर दस, घर में तैयार अद्रक लसुन और हरी मिर्च के पेश्ट को ज़्यादा समय रखने के लिए उसमें एक टीज़पून गरम तेल और नमक मिलाए नमबर ग्यारा, खाना बालबार गरम ना करें इससे उसमें मौजूद पोसक तत्व नस्च हो जाते हैं नमबर बारा, ग्रेवी के लिए हमेशा पके हुए लाल टमाटर का ही इस्तेमाल करें, इससे रंग अच्छा आता है नमबर तेरा, फ्रिज में से आ रही बद्बू को दूर करने के लिए बेकिंग सोडे का इस्तेमाल करें, बद्बू दूर हो जाएगी नमबर चौदा, अगर सिंक में सफेदी जमी हो, तो पानी में सिरका मिला कर कुछ देर के लिए सिंक में लगा कर छोड़ दे, लगबख 20 मिनट के बाद सिंक को अपबार से साफ कर ले, सिंक चमक उठेगा नमबर पंदरा, पानी में नीबू और गुलाब जल की कुछ बूदे मिला कर कीचन स्लैप साफ करें, इससे स्लैप की सफाई हो जाएगी और रसोई, खुजबू से महक उठेगी नमबर 16, चाकू को इस्तेमाल करने के बाद हर बार धोकर ही रखिये, ताकि फल आदी काटने के लिए चाकू में कोई गंध ना रहे और साब भी रहे नमबर 17, आटा गुशते वक्त पानी के साथ थोड़ा सा दूद मिलाने पर रोटी ज्यादा स्वादेश्ट बनती है नमबर 19, फ्रिज में 4-5 कोले के टुकड़े रख दे, इससे फ्रिज में से निकलने वाली हानिकारक गैस कार्बन डाई अकसाइड को टुकड़े आउसेसित कर लेते हैं नमबर 20, पूरी बनाने के लिए आटा गुथते समय उसमें एक चमच सक्कर मिला दे, इससे पूरियां मुलायम बनेगी नमबर 21, ग्रेवी को स्वादिश्ट बनाने के लिए उसमें थोड़ी सी शक्कर मिलाएं नमबर 22, जब टमाटर का सीजन ना हो तो ग्रेवी में टोमाटो, केचप या स्वास का इस्तिमाल किया जा सकता है नमबर 23, कई बाद सेब को काट कर रखने पर थोड़ी देर बाद बाद काला पड़ जाता है तो सेब को फ्रेश रखने के लिए और वह काला ना पड़े उसके लिए आप इस ट्रिक को अपना सकती हैं इसके लिए आप कटे हुए सेब के टुकड़े को ठंडे पानी में नमक और निंगु डाल कर उसमें डाल कर निकाल ले ऐसा करने से सेब काफी टाइम तक फ्रेश रहेगा नमबर 24 समोसा बनाते समें मैदे में थोड़ा सा चावल का आटा मिला ले समोसा क्रिस्पी बनेंगे नमबर 25 आउले की चटनी बनाते समें आउले को बाल में चटनी में कसेला पर नहीं आएगा नमबर 26 रोज के खाने में लेसन का इस्तेमाल जरूर करें ये खून को पतला रखता है नमबर 27 इमली या इमली से बने पल्प या चटनी को खाने में जरूर शामिल करें इससे बिटामिन और एंटी अक्सिडेंट होता है जो की इम्मेनटी सिस्टम को बहुत ही मजबूत बनाते हैं नमबर 28 लसुन खाने में सामिल करें इससे एसी डिटी नहीं होती है तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो बहुत ज्यादा यूस्फुल लगी हो तो वीडियो को लाइप जरूर कीजेगा और इसे अपने फेमली और फ्रेंड में शेयर कीजेगा अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीज़ेगा और बेल एकन भी प्रेस कीज़ेगा ताकि मेरे नेक्स राण वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले थैंक्स पर वाचिंग